दक्षिण में कोई बड़ी इनरोड्स BJP नहीं बना पा रही, तो जो परिस्थिति पहले थी वही है। हिंदी बेल्ट के राज्यों में गुजरात को छोड़ दें क्योंकि उसकी अभी बात हम करेंगे, उसके अलावा BJP बहुत मजबूत है, लेकिन जहां congress कहीं नहीं दिखती थी वहां एक सीट, दो सीट, चार सीट उसको मिलती हुई दिखाई दे रही है। यानी सीधी टक्कर में congress पार्टी अभी भी पार नहीं पा पा रही BJP से। हां, अपना ग्राफ थोड़ा सा उठा पा रही है। तो आपका अभी पहला रिएक्शन अभी तक के सर्वे पर?
नहीं, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा इसको दूसरे नजरिए से देखा जाए तो जहां congress शून्य थी वहां चार सीटें राजस्थान में दिखाई पड़ रही हैं। मध्य प्रदेश में एक सीट थी, पांच सर्वे दे रहा है। बिहार में एनडीए को नुकसान है, चौबीस और सोलह का आंकड़ा है अगर एनडीए की बात करें।
BJP को फायदा है, BJP सत्रह से अपने दम पे बीस होती दिख रही है, एनडीए एनडीए नीचे आ गया।
हाँ, लेकिन एनडीए को ओवर एनडीए का तो नुकसान है ना ओवरऑल, जब एनडीए india की बात करते हैं। अब और जैसे जो राज्य हैं, दक्षिण का तो खैर आपने बता ही दिया, तो उत्तर भारत में भी ये मान सकते हैं कि india बनने के बाद BJP को थोड़ा और चौकन्ना होने की जरूरत पड़ेगी। जिस तरह से मध्य प्रदेश, राजस्थान या छत्तीसगढ़ या बिहार, इन राज्यों में जो उत्तर प्रदेश तो नहीं आया है, उसको उसकी सीटें कुछ घटती हुई दिखाई पड़ रही हैं। तो मुझे लगता है कि वो इलेक्शन खुला हुआ है, BJP
india अलायंस काम कर रहा है, ऐसा आपको आसार दिख रहे हैं इन नतीजों से?
भाई देखिए, अगर मान लीजिए, देखिए मध्य प्रदेश और राजस्थान में तो india का कोई मतलब नहीं, तो congress वर्सेस BJP है, लेकिन बिहार में है ना मतलब।
ठीक है,
अगर 16 सीटें कम हो रही हैं एनडीए की तो india के खाते में जा रही है, वहां congress का कोई मतलब नहीं है। इस तरह से आप, हाँ दिल्ली, दि, हाँ दिल्ली में देखिए, पंजाब का आपने बताया, तो मुझे लगता है कि इसको इस रूप में भी देखना चाहिए।
दिल्ली में कम हो रही है, अगर केजरीवाल और congress मिलकर लड़ने तो दो सीट उनको मिल सकती है दिल्ली में।
और इलेक्शन चूंकि चुनाव खुला हुआ है, अभी अभी छः सात महीने बाकी हैं कम से कम, तो दोनों पक्ष अपनी स्थिति मजबूत करने की कोशिश करेंगे। BJP इस सर्वे को देख करके देखेगी कि भाई कहाँ कहाँ कमजोरी है, उस दिशा में काम करेगी, और congress और इंडी, india के जो लोग हैं उनको लगेगा अरे हम तो आगे बढ़ सकते हैं, रास्ता जो किला है उसमें हम थोड़ी बहुत सेंध लगाने में कामयाब होते दिख रहे हैं, तो इस सेंध को जो है बड़े होल में क्यों ना बदला जाए, तो वो उस दिशा में कोशिश करेंगे।
ठीक है,
तो इसलिए मुझे लगता है कि दोनों के नजरिए से अगर देखें तो दोनों के लिए, एक के लिए चेतावनी है, एक के लिए उम्मीद है।
तीन बड़े राज्यों का तो आज पता चलेगा, यूपी अस्सी सीटें, बंगाल बयालीस सीटें, महाराष्ट्र अड़तालीस सीटें।
जी
ये राज्य तो तीन राज्य मिलकर ही सारी कहानी कहानी को पलट सकते हैं।
हाँ, ये तीन बड़े राज्य हैं, उत्तर प्रदेश में अस्सी सीटें हैं, महाराष्ट्र में अड़तालीस सीटें हैं, बंगाल में बयालीस सीटें हैं। तो इन राज्यों में जिसका पलड़ा भारी हो गया तो उसके पक्ष में तो निश्चित रूप से उसका पक्ष मजबूत होगा।
और यहां अलायंस का खेल है
देखिए, उत्तर प्रदेश में और बंगाल में और महाराष्ट्र में अब सबसे विचित्र स्थिति है महाराष्ट्र की, वहां अलायंस दोनों के हैं, आघाड़ी भी है, आधा अधूरा जैसा भी शिवसेना है, उद्धव ठाकरे हैं, मतलब कृष्ण इधर है, सेना उधर है, आप कह सकते हैं अगर उस रूप में देखें।
महाराष्ट्र में। जी।
शरद पवार इधर है, सेना उधर है, उद्धव इधर है, सेना उधर है, और congress है। इधर BJP है जो सबसे बड़ी पार्टी है, और साथ में उद्धव, ये शिवसेना के ये आपके शिंदे और अजीत पवार। तो अब इनका आघाड़ी, इनका युति और उनका आघाड़ी, इसमें इसका क्या होगा ये सर्वे में जब देखेंगे पता लगेगा।
जी ठीक है। अच्छा प्रदीप जी तो कल से हमारे साथ चर्चा में थे। सर, अभी तक जो आप जो भी प्रोग्रेशन आपने इस opinion poll में और राज्यों में परफॉर्मेंस जो दिखाई दे रही है BJP और इंडिया अलायंस की देख रहे हैं, क्या आपको लगता है BJP पूर्ण बहुमत की तरफ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है अभी तक का सर्वे और बाकी राज्यों में आपका अपना जो आंकलन है उसको देखते हुए?
नहीं, मुझे जो जो अभी तक दिखाई दिया, मुझे लगता है कि जो 2019 में थी स्थिति कमोबेश उसी ओर जाएगी, क्योंकि तुलना करने के लिए हम 19 के रिजल्ट से और आज के 10 महीने पहले की opinion poll से कर रहे हैं।
जी।
अगर हम याद करें कि 10 महीने पहले opinion poll में क्या आया था तो हमको ये अंतर शायद दिखाई नहीं देगा। तो इसलिए चुनाव जब एक बार शुरू होता है, अधिसूचना जारी हुई, पार्टियां चुनाव प्रचार करती हैं, टिकट बढ़ता है, तो चुनाव तब जो है उठता है, तब तब असली पता चलता है कि स्थिति क्या है। ये जो सर्वे है वो बता रहा है कि आज अगर चुनाव हो जाए तो स्थिति क्या है। तो इसलिए BJP को ये मालूम है कि कुछ जगहों पर हम हम लगातार दो चुनाव से लगभग हंड्रेड परसेंट सीट ले रहे हैं, तो उसमें दो चार सीटें कम होने की आशंका हो सकती है, तो उसकी तैयारी उनकी होगी। इसके अलावा 160 सीटें ऐसी जो हारी थी BJP, उन पर एक साल से काम हो रहा है, उन उन पर कितना असर पड़ता है ये ये दिखाई देगा। और दूसरा, इस अलायंस की केमिस्ट्री कैसी बनती है, सबसे बड़ी बात ये होगी जो डिसाइडिंग फैक्टर होगा कि वोट ट्रांसफर करा पाते हैं एक दूसरे को क्या, जहां पर एक से ज़्यादा पार्टियां हैं अलायंस की, जहां एक एक पार्टी है वहां तो इस बात का कोई मतलब ही नहीं है।
जी।
तो इसलिए जो जो पार्टियां ज़्यादातर हैं अलायंस में वो रीजनल पार्टी हैं और उनका अपने प्रदेश में असर है। congress और BJP की जहां सीधी लड़ाई है, दरअसल इस चुनाव का जो टोन है वही सेट करेगा कि क्या congress इमर्ज कर रही है, फिर से उठकर खड़ी हो रही है, या BJP अपना दबदबा बनाए हुए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।